पूरी अपना पसीना बहाता है, अपने बेटे को सेना में भेजना चाहता है, वहाँ पे भी रुकावट, कमाई में भी रुकावट, महिंगाई बढ़ती जा रही है, बेरोजगाई बढ़ती जा रही है और एक अरोखी बात है, आपने देखा होगा पिछले पात सालों में, क्या इन चीजों की ये जो परिस्थितियां हैं आपके, ये जो संधर्श हैं, क्या इनके बारे में आपको टीवी पे कुछ दिखता है, क्या मीडिया में दिखता है, क्या आखबारों में पढ़ने को मिलत हैं, कि भाजबा की सरकार आते ही राजस्तान में चिवन जीवी स्कीम बंद हो गई, कि 25 लाग की आपको भीमा मिल रही थी, स्वास्त के लिए, कॉंग्रेस पार्टी दे रही थी, और आज 5 लाग हो गया है, क्या ये चीज़ें आपको पढ़ने को मिलती हैं, क्या इसके बा बड़े औध्योगपती है, आपने खुद देखा, किस तरह से महलों में रहे हैं, उनकी शादिया किस तरह से होती हैं, और देश की जितनी भी संपत्य उनको सौपी जाती हैं, उनके हजारों करोर के जो लोन है, वो माफ हो जाते हैं, किसान के 10 हजार के लोन के लिए किसान शाक्मात्य करता हैं , यह परिस्तिया हैं आज लेकिन आपको जानकारी नहीं मिलती है आप तीक्राइबिन देखते है तो इटो अच्छी जीजह देखती हैं सिर्फ होडिंग देखते है तो बड़ी अच्छी अच्छी चीज़ें दिखनी हैं क्योंकि सबसे भीशन जो प्रहार है आज वो आपकी जागरुकता पर हो रहा है जनता की जागरुकता पर हो रहा है अक्रमण चाहे वो मीडिया की तरफ से हो तीवी की तरफ से हो भाजपा की पूरी जो मशीनरी है उसकी तरफ से हो तो जानका आपको मिल नहीं रही है सही जनता सोच रही है कि किसी का तो भला किया होगा अच्छा अच्छा दिख रहा है इस्तिहार पीवी पर दिख रहा है सब कुछ तो किसी का तो भला हुआ होगा इसलिए यह सब हो रहा है लेकिन असलियत क्या है इसको पहचानने का समय आ गया है आप आपको सिर्फ ये सुनाई देता है चारसो पार आपको सिर्फ ये सुनाई देता है कि मौदी जी कहां भ्रमण कर रहे हैं कभी आसमान में हवाँ में हवाई जहाज में उड़ रहे हैं कभी समुंदर के अंदर जाके नीचे पानी के नीचे हैं तो यही दिख रहा है आपको लेकिन आपको यह नहीं दिख रहा कि हाज इस देश की असली परिस्तितिया क्या है यह सिर्फ आपको अपने जीवन में दिख रहा है अपने अनुभव में दिख रहा है सिर्फ आपके संग़श आप पहचान रहे हैं इस देश की सरकार इसको पहचान नहीं रहे आप जानते हैं कि दस सालों में जहां जहां आपको तकलीफ हुई वहां कोई आपकी मदद करने के लिए नहीं आया जितनी भी स्कीमें हैं बड़े बड़े उद्योग पतियों के लिए बनी है यह कहते हैं आपको पांच किलो राशन देंगे लेकिन आपको रुजगार नहीं देंगे आपके बच्चों को अपने पैरों पे खड़े होने का मौका नहीं देंगे तो आपको अब जो समय आ गया है कि आपको जागरुपन्दा है यह आप बहुत अच्छी तरह से समझ लीजिए जब हम न्याय की बात करते हैं हम यह कह रहे हैं यह पहचान कर कह रहे हैं कि आपके जीवन में अन्याय हो रहा है चाए वो घरीब हो उसकी सुनवाई नहीं है चाए कमजोर हो उसकी सुनवाई नहीं है मजदूर की सुनवाई नहीं है आज्ट्री की सुनवाई नहीं है उसकी कहानी कोई नहीं सुनाता आपको कहीं नहीं दिखेगा मीडिया में टीवी में और भाजप्पा के नेता आपसे ये बाते नहीं करेंगे चाहे ड्राइवर हो आटो का ड्राइवर हो चाहे माली हो, चाहे बढ़ाई हो, चाहे हस कला में कोई काम कर रहा हो, इनकी कहानियां आप सुनते नहीं, इसलिए हमने अपने जो न्याय पत्र में लिखा है, वो इन्ही की कहानियों के तहट, इन्ही के अनुभव पर लिखा है, आपकी ही आवाज है इस खोशना पत्र में इस न्याय पत्र में भाजप्पा के नेता मोदी जी एक खोकले संसार एक खोकली दुनिया में रह रहे हैं काजे बाजे में शोहरत में आपको सिर्फ अच्छा दिखता है बड़ी बड़ी इवेंट बाजी दिखती है सच्चाई छुपाने के लिए अगया और जितने भी प्रयास हैं वो सिर्फ सच्चाई छुपाने के लिए आज पूरे विपक्ष पर हमला है दो दो मुख्यमंतरी जेल में हैं कहते हैं ब्रश्टाचार पर वार है लेकिन सब ब्रश्टाचारी अपनी पार्टी में एक अठा कर रहे हैं सारी पार्टियों के जितने ब्रश्टाचारी हैं उनको सब नियोता देके वो निमंतरन देके ले रहे और अचानक उनकी पार्टी में जाते ही स्वच्छ हो जाते हैं कोई उनकी बारे में सवाल नहीं हो थाता तो ये बहाना है, ये पूरा बहाना है कि इनकी दुनिया सक्षम रहे, बड़े-बड़े उद्योगपतियों की, और वो भी गिनेचुने उद्योगपति हैं, सारे उद्योगपति नहीं हैं, बहुत सारे ऐसे उद्योगपति हैं, जो देश के लिए दिन लाग काम करते हैं, ज इनके जो गिने चुने मित्र हैं, उनको सारी संपत्ति सौपी जा रही हैं, ये उन दूसरे हो ग्योगपतियों के साथ भी अन्या हैं, तो ये पूरी जो परिस्तितिया हैं देश की इनको समझने की बहुत खास जरूरत है आज, आज जो आप वोट डालने जा रहे हैं, वो वो तंत्र असुरक्षित कैसे हैं? तो ये असुरक्षित इसलिए हैं, क्योंकि जतनी भी ऐसी संस्थाने हैं और जो बड़ी-बड़े इंस्टिटूशन्ز हैं, जो लोकतंत्र को बचाने के लिए हैं, उनको कमजोर किया गया है, उनका गलत तरे से इस्तिमाल हो रहा है, आज य ये भी नहीं जानती कि अगर वोट डालेंगे तो क्या हमारा वोट सही तरह से डलेगा कि नहीं है तो इन परिस्थितियों के बीच जो हमारा नियाय पत्र है इसमें हमने कुछ ऐसी घोशनाय की हैं जो हम चाहते हैं कि जब हमारी सरकार आएगी हम आपके लिए करके दिखाएं उनमें राजस्तान भी था आपने देखा कि राजस्तान में किस तरह से जो स्कीम लागू करवाई थी और जैसे मैंने कहा चरन जीवी जैसी स्कीम है जिससे आपको पूरी तरह से स्वास की सुविधाई मिलती थी तो हमारे नियाय पत्र में किसानों के लिए पांच गैरंट का आयोग बनेगा मतलब एक स्थाई आयोग होगा और आपके जो रिन है जो छोटे किसानों के जो रिन है जो आपके माफ नहीं होते हो इसके लिए वहां सुनवाई होगी फसलों का नुकसान होने पर तीस दिनों में सीधे बैंक पाते में भुकतान होगा नई कृषी की आयात निरियात की नीती बनेगी प्रयास कर रहे हैं इसलिए जो में घंभीड़ता से कहना चाहता हूँ जनोंने भारत की जुबाओं की छमता के साथ नहीं नहीं किया जन्होंने भारत की आर्थिक छम्ता के साथ न्याय नहीं किया जन्होंने भारत की अध्योगिक छम्ता के साथ न्याय नहीं किया जन्होंने भारत की सेने छम्ता के साथ न्याय नहीं किया जन्होंने भारत की सुरक्षा के साथ न्याय नहीं किया जिन्होंने भारत की सामाजिक समरस्ता के साथ म्याय नहीं किया जिन्होंने भारत की योगता के साथ कभी म्याय नहीं किया वो जब भेश बदल कर आकर आज ये कहने का प्रयास करते हैं भारत की जन्ता पूरी तरीके से झाल झाल